चलो जी, बूड इवनिंग ओल अफ यू, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, बढ़िया टॉपिक है, आज हमारे पास समझने में भी बजा आएगा, उसको पढ़ने में भी मजा आएगा, और चलिए, कर क्या रहे थे हम लोग, सॉल्यूशन चैप्टर कर रहे थे, सॉल्यूश not on the nature, से कोई लेना देना नहीं है, सबसे पहली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हम लोगों ने कौन सी कर ली थी, relative lowering in vapor pressure, second कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कौन सी कर ली थी, elevation in boiling point, non-volatile solute डालने पर boiling point solution का बढ़े जाता है, आज हम लोग करने वाले हैं दोस्तों, depression in freezing point, साथ साथ लिख लो, depression in freezing point बेटाजी, क्या बेटाजी, depression in freezing point, depression in freezing point क्या होता है बेटाजी, delta Tf, क्या होता है बेटाजी, delta Tf, delta Tf, depression in freezing point होता है, और यह हमारी number third colligative property है, यह हमारी बेटाजी number third colligative property है, non-volatile solute मैंने add किया, तो मेरा freezing point, कम हो गया, what do you mean by freezing point, what is the definition for freezing point, बताओ, liquid turns into solid, the point, या the temperature at which, the temperature at which, right, समझ गये बस, liquid से solid, अगर freeze होता है, जिस भी temperature पे, वो आपका freezing point होता है, water का normally freezing point क्या रहता है, 0 degree Celsius, सही बात है, या फिर मैं ऐसे कह दूँ, जिस point पे solid मेरा melt होता है, हम क्योंकि सारी चीजों को vapor pressure से पढ़ रहे है, क्योंकि हमने start किया RLVP से, सारी चीजों को हम relative lowering in vapor pressure, पहले हमने vapor pressure पढ़ा, फिर RLVP लगाया हम लोगों ने, फिर boiling point को समझा, तो भी vapor pressure के माधियम से समझा, ठीक है, इसमें ये वाला portion कट रहा है कि आज, तुम पढ़ाने मत दे न, हाँ ठीक है, और इधर जाएंगे तो नहीं दी, चलो, ठीक है भाई लोग, चलो कोई बात में है, वापिस एक बार topic पे continuity पे आते हैं, तो मैं आपको अगर vapor pressure की terms में freezing point का definition पूछो तो क्या होगा, जब solid का vapor pressure, becomes equal to liquid का vapor pressure होगा, वो आपका freezing point रहेगा, जिस temperature पर आपका liquid का vapor pressure becomes equal to solid का vapor pressure होगा, वो आप लोग का क्या रहेगा, freezing point रहेगा, लोगा, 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 क्या आप सभी को मेरी बातें समझ में आ रही हैं बोलो याद आप इसको समझने के लिए टॉपिक को दुबारा से मेरे को एक ग्राफ प्लॉट करना है मैंने वहां पे भी आप लोगों को वेपर प्रेशर और टेंप्रेचर से समझाया था यहां पर भी मैं वेपर प्रेशर और टेंप्रेचर से ही समझा दूँगा आपको सारी कानी एक बार बोर्ड पे नजने एक बार नजने सीधा बोर्ड पे सारा ध्यान एकदम बोर्ड पे ठीक है बेटा जी लिखना कुछ भी नहीं है आप मुझे बताईए अगर मैं temperature को कम कर दूँ अगर मैं temperature को कम कर दूँ तो मैं कुछ इस तरीके से कह सकता हूँ कि मेरा वेपर प्रेशर भी कम हो रहा है क्योंकि temperature जब बढ़ा रहे थे तो वेपर प्रेशर बढ़ रहा था बोलो यार तो मैं अगर यहां पे solvent ले रखा है क्या ले रखा है pure? Solvent तो यह कुछ इस तरीके से जाएगा बोलो यार और फिर इस point पर इस point पर मैं कह सकता हूँ कि मेरा यह solidification हो गया solidify हो गया क्या? Solvent यहां पे क्या था वो? Liquid तो यह temperature मेरा क्या कहलाएगा बेटा? यह कहलाएगा T naught F क्या कहलाएगा बच्चों? तो T naught F क्या हो गया? freezing point of pure solvent freezing point of solvent at pure state वाला है यह T naught यह ऐसे pure state छोड़ो तुम लोग freezing point of solvent बहुत है क्या बहुत है बेटा? freezing point of solvent अकेला solvent है यह अभी मैंने इसमे non-volatile solute अड कर दिया, dimple क्या अड कर दिया बेटा? non-volatile solute non-volatile solute के अड करने से vapor pressure क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा vapor pressure कम होगा तो इस temperature पे थोड़ा सा मैं नीचे बनाऊँगा के नहीं बनाऊँगा? बोलो यार yes or no यार? yes sir अब मैंने ये solution की जब line मारी तो ये इसको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे कट करेगी अरे ये आपने solute plus solvent डाला? इसको मैं solution लिख देता हूँ अरे बोलो यार yes sir देखो मैंने non-volatile solute डाला तो पहले के comparison में vapor pressure क्या हो गया आप? कम और अगर वही मैं extension मार दूँ थोड़ा सा इसी चीज़ का अगर मैं extension मार दूँ ये line आगे मत cross करिए तो यहाँ पे solvent देखिए solvent का ही हम look after कर रहे है मैं ये कह रहा हूँ आपको solution में भी ध्यान से सुनना अगर आप इसको समझना चारे हो तो ध्यान से सुनना इसमें जो solvent है ना solution में जो solvent है केवल वही solidify कर रहा है हम उसी की बात कर रहे हैं यहाँ पे यहाँ पे solute का solidification से लेना देना नहीं है तभी तो हम compare इसको इससे करेंगे बोलो ना याथ अरे यहाँ पे यह solvent यहाँ पे solid हो रहा था तो मैंने यह जो यहाँ पे solid हो रहा था यह solvent यहाँ पे solid हो रहा था मैंने बोला मैंने इसमें solute मिला दिया अब वही solvent आपका solution मन चुका और वो solidification यहाँ पे हो रहा है थोड़ा सा आप graph के तोर पे समझ पाए होंगे क्योंकि vapor pressure कम हो गया तो फिर यह कही ना कही पीछे तक extend होगा अब यह जो आपका freezing point है वो solution का freezing point है किसका freezing point है solution का तो TSF क्या हो गया बेटा जी freezing point of बोलो यार freezing point of solution अरे बोलो यारो समझ में आरी है के नहीं आरी ठीक है ओके रिपोर्ट है अब आप मुझे एक बात बताईए solution का freezing point पहले से क्या हो गया है कम हो गया है कम को क्या बोलेंगे depression है वो depression नहीं है जो आपको chemistry की किताब देखके होता है यह depression कम वाला है depression in freezing point यह break up के बाद वाला depression नहीं है ठीक है यह depression है solute की वज़े से ठीक है चलो पंड़ा clear हो गया अब इस depression को कैसे निकालोगे mention किया delta tf ठीक है इस depression को कैसे निकालोगे बताओ sir t not f minus tsf t not f minus tsf बड़ा minus छोटा पंड़ा clear हो गया बोलो यार ठीक है आप मुझे बताइए अगर मैं इसमें non-volatile solute ज़्यादा add करता तो vapor pressure और कम होता यह line और पीछे तक extend होती और depression और ज़्यादा हो जाता बोलो यार yes और no तो कुल मिला के solute की concentration पे डिपेंड कर दी है depression in freezing point concentration term मैंने बिल्कुल ऐसे ही topic पीछे जो करवाया था उसमें molality मानी थी यहां भी molality मान रहा हूं तो delta tf is directly proportional to molality हो जाएगा दोस्तों delta tf is equal to क्या हो जाएगा आपका kf into small m हो जाएगा भाईयों बैनों kf को क्या बोलेंगे अरे kf को क्या बोलोगे molal depression constant kf का क्या नम हो जाएगा बिटा जी molal depression constant देखना है kf नजर आ रहे है क्या molal depression constant and cryoscopic constant कौन सा constant है विटा जी है cryoscopic constant समझ में आ रही है उबेद भाई यह है cryoscopic constant विटा जी इसका एक और नाम है cryoscopic constant unit की अगर मैं बात करूँ इसकी unit की तो unit इसका वही रहेगा जो पहले था Kelvin kg mol inverse अगर आपको kb समझ में आ था तो kf नी समझ में आ गया होगा yes or no यार yes kf का mathematically kf को कैसे निकाल होगे एक mathematical expression है for kf mathematical expression for बेटा जी kf बिल्कुल वैसा ही m r t not f का whole square divided by thousand into delta h के नीचे fusion लिख रहा हूँ solid से liquid का transition fusion कहलाता है क्या कहलाता है ऐसा होने पर जो enthalpy release होती है वो है r है आपका gas constant energy का unit ले लीजिएगा और m क्या है आपका molecular mass of solvent अरे बोलो यार gas constant की value जूल में जाएगी क्या आपको ये topic समझ में आया जल्दी कर लो note देखो मैंने आपको last topic कराया उस पर बहुत ज़्यादा question नहीं कर वाए again इस topic पर अभी मैं आपको बहुत ज़्यादा question नहीं कर वाँगा क्योंकि next एक topic है हमारे पास went off factor का उसमें एक terminology आप लोग सीखोगे वो इनी सारे के सारे जो colligative properties के formulas में लगेगी और अचानक से आपको सारे के सारे question दुबारा करने पड़ेंगे तो जितने भी important question मनते हैं वो went off factor और इनको मिला कर कर के बनते हैं इसलिए मैं इस पे जादा जादा question अभी नहीं करवा दा हूँ आपको ठीक है तो एक basic सा question जरूर करवाएंगे पर ताकि आपको formula at least लगाना आ जाए ठीक है आप formula लगाने लगाने के लिए मैं आपको एक numerical करवा देता हूँ बड़ें बेटा जी आगे very easy numerical बोलते हैं भी आपको फटा फट से एक बार कर लो note फिर एक बहुत ही आसान numerical आपके लिए ती नोट एफ का square है येस ठीक है ठीक है संडे को retest वालों का retest होने वाल है और इस class के बाद में हम discuss कर लेते हैं पुराने test को एक बार ठीक है मिलके right और कोई doubts हैं तो वो ले सकते हो आप लो class के बाद ठीक है ना और Sunday देने आना तुमारे लिए special Sunday class online होगी confirm होगी ठीक है ना Sunday की class केवल और केवल only online class Sunday और Sunday थोड़ा सा ज़्यादा भी मैं आपको पढ़ाऊँगा संडे सुबह का time 10 बजे या 9 बजे के करीब class रहेगी last time हमने 11 बजे shift कर दी थी message आ गये थे मैंने भी inform late किया था अब तुमें आज से इन फॉर्म कर देतों मैं एक से एक गंटे के recording मिल जाएगी कोई problem नहीं है ठीक है चलो done हटा दे हटा दे हटा दे ने चलो एक question लिखो आप लो फटा फट से thousand gram of water thousand gram of water has 0.1 mol urea thousand gram of water has 0.1 mol urea full stop what will be the what will be the freezing point of the solution right what will be the freezing point of the solution if if kf of water is if kf of water is 1.86 Kelvin kg mol inverse एक के बेटा जी आंसर कितना आ रहा थेडिक गलत है 0.186 0.186 भी गलत है दो बार गलती होगी बिटा जल्दबाजी में काम गलत हो जाता है एक्यूरेट अंसर नहीं है आपका अब जब हम बताएंगे तो बोलोगे ओ यही बोला था ओ यह रहे गया था फाल तू बाते करोगे अभी बिल्कुल गलत है तेरा वाला भी अल्टिमेटली गलत है दुबारा देख बिटा कोश्चन को क्या कोई बात नहीं कोई बात नहीं चलो solve कर रही है बटा इतना नहीं करना था इसमें इदर देख डेल्टा टी एफ का फॉर्मूला लगेगा के एफ इंटू स्मॉल एम क्या निकालना है बताओ नहीं पड़ा ही नहीं आपने कोशन ही नहीं पड़ा आपने पढ़ो कोशन पढ़ो freezing point of solution निकालना है यानि के डेल्टा टी एफ को आपको open करना पढ़ेगा T not F minus टी एस एफ आपको यह निकालना है आपको के एफ दिया हूँ मैंने कितना दिया हुआ है 1.86 यूनित नहीं लिख रहा हूँ इसकी molality 0.1 upon 1000 ग्रैम दिया था अच्छा ठीक है यह तो यही हो गया एक बात बताओ यह देखो T0F अगर बोलू तो 0 degree Celsius होगा क्योंकि water है solvent water है water का freezing point 0 degree Celsius है minus TSF solution का freezing point कितना होगा solution का freezing point निकालना है यह कितना होगया 1.86 हो गया के नहीं होगया बटाजी अब यह 0 degree Celsius में ही मान लेते हैं इसको हम क्या दार है मारे घर से क्या दार है तो यह minus 0 तो 0 ही हो गया बस हमने यह मान लिया के degree Celsius में minus को उदर बेच दो यह आगया answer आपने क्या बताया था मैंने बताया था 0.18 मैंने वही का था कि आप खुदू बात करो के बोलो कि यही बताया था मैंने और यह अल्टिमेटली आप पर गल्था क्यूंकि आपने minus में लिगा आप तो बटा इतने बड़े मतलब जो भी हो आपको यही नहीं बता लगा कि solution का freezing point निकालना है आपने कहा था कि delta tf निकालना है acceptance सीखो acceptance गल्ती आपको accept आदमी तो कल करनी पड़ेगी ठीक है बिटा आपो आदमी आदमियों की गल्ती ना भी होना तो भी उन्हें accept करनी ही पड़ती है कभी वरना उनकी बंदियां उन्हें छोड़के चली जाती है समद गए यही है वो तो हम लोगों की अगर गल्ती नहीं भी होती तो भी हम अगर मान लें तो ही हमारा जीवन जो है successful है और आप तो यहाँ पे खल आती थे आप तो बरबाद हो जाओगे आपका तो गुजारा एक दिन नहीं है चलो आगे बढ़ने है चलो ठीक है टॉपिक हो गया खतम खतम तो नहीं हुआ है obviously यह टॉपिक हम आगे जरूर करेंगे आगे करेंगे वेंट आफ एक्टर को लगा करके अभी हाइडिंग बढ़ियां सी नहीं बना लो ओस्मॉटिक प्रेशर इसमें ना आपको दो तीन पहले में डेफिनेशन लिख वा रहा हूँ फिर पूरा टॉपिक एक साथ समझाता हूँ ठीक है ओस्मॉसिस डेफिनेशन लिखो पहले ओस्मॉसिस की दा फ्लो अफ लिखो इस दा फ्लो अफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स या सॉल्वेंट मॉलिकूल्स कुछ भी लिख सकते हो दा फ्लो अफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स फ्रॉम ए रीजन the flow of solvent particles from a region of low solute concentration to a region of high solute concentration through a semi permeable membrane through a semi permeable membrane is known as osmosis semi permeable membrane क्या होती है बटा आप लोगों की ठीक है चलिए मैं अगर आपको थोड़ा सा समझाओं इसके अंदर क्या हो रहा है ये for suppose मेरे पास ठीक है एक container है यहाँ पर outlet बना देते हैं दो बीच में लगा देते हैं semi permeable membrane यहाँ लिख देता हूं solution और यहाँ लिख देते हैं solvent तो अभी केवल और केवल मैं आपको osmosis समझाने वाला हूं क्या होती है the flow of solvent molecules सबसे पहली बात किसके molecule हिलेंगे ठ्यान से एक एक बात को ध्यान से सुनना question यही से put up होगा किसके particles हिलेंगे बोलो या solvent from low solute concentration जहां पर solute का concentration लो solvent में तो है यह नहीं तो यह यह आप लोगों का low solute concentration हो गया towards high solute concentration towards high solute क्योंकि solute तो खाली यही हैं क्योंकि मैंने solution लिखे बोलो इस प्रोसेस को आम लोग क्या कहते हैं osmosis के यह वाया semi permeable membrane आपको जरूर आड़ करना पड़ेगा semi permeable membrane वो membrane होती है जो solvent के particles को allow करती है ठीक है SPM इसको एक next point बना के SPM लिख लो a membrane which अभी कुछ मत लिखो अभी बनाओ कुछ मत जो बोल रहा हूं बसवाई लिखो next point बनाओ SPM लिख लो semi permeable membrane a membrane which allows only solvent particles to move across it allows only solvent particles to move across it ठीक है बिटा right अब आप लोग बनाइए बनाइए क्या खाली सुन लीजिए और module आपको पास है उसमें से पढ़ लेना दो तरह की semi permeable membrane होती है एक होती है natural और एक होती है synthetic तो जो natural होती है वो हमारी skin के just नीचे जो रहती है वो वाली layer को natural कहते है pig's bladder भी एक pig's bladder जो होता है ठीक है ना वो भी एक natural semi permeable membrane का ही काम करता है राइट और बाकी होते है synthetic जो की बने होती है silicon टाइप के material से निकल से आयनिन के combination से बने होते हैं एक बार यहाँपे प्रेशर क्या adding बनाओगे बिटाजी ओस्मोटिक प्रेशर ओस्मोटिक प्रेशर द्यान से सुन लेना फिर लिखवा दूँगा सुन रहे हो द्यान से देखो आपको यह सेट अप नजर आ रहा है इस सेट अप में मैं क्या add-on कर रहा हूँ external pressure add-on कर रहा हूँ ओस्मोस समझ में आ गया था the flow of solvent particles from low solute concentration to high solute concentration now we are talking about what do we mean by osmotic pressure द्यान से सुनिये अब यहां पर अगर solute का concentration high है तो obviously यह दर move करेगा के नहीं करेगा बोलो यार अगर मुझे इस solvent को move करने से रोकना है तो मुझे यहां से थोड़ा सा external pressure लगाने पड़ेगा के नहीं लगाने पड़ेगा बोलो यार अरे अगर move नहीं करता तो कोई दिक्कत नहीं दे move करना है न अब जितना pressure उस move करने वाले को ना move करने के लिए देना पड़ जाए उतना pressure मेरा क्या हो जाएगा osmotic pressure हो जाएगा osmotic pressure को किसे represent करूँगा बेटा मैं पाई से एक बात बताओ एक बात बताओ अगर मेरा यहां पे solute का concentration और ज़्यादा हो गया तो यह और ज़्यादा इधर जाएगा तो यह और ज़्यादा pressure लगेगा इसके flow करोपने के लिए तो osmotic pressure भी solute की concentration पर directly depend करता है तुबारा बताओ के समझ में आ गया आगई बात समझ में तो pi is directly proportional to concentration term and we are taking concentration term molarity in this case कौन सी concentration term हम लोग यहां पे consider करेंगे बेटाजी molarity capital M use करेंगे फंडा clear हो रहा है के नहीं हो रहा बोलो या दुबारा बता देते हैं वी आर टोकिंग अबाउट osmotic pressure ठीक है osmotic pressure का definition कहता है उतना external pressure जो आपके flow of solvent को रोके towards high concentration जाने ने उतना pressure osmotic pressure है मैंने बोला osmotic pressure क्या solute की concentration के directly proportional नहीं होगा बिल्कुल होगा क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा solute का concentration होता उतना ज़्यादा solvent और इधर जाता और और हमें external pressure लगाना पड़ता ताकि ये solvent का flow ना हो तो ये directly proportional concentration के है इसको concentration term molarity consider करी हूँ या c भी लिख सकते है तो proportionality constant लगाएंगे gas constant इसका जो proportionality constant होता है वो gas constant के जितना ही उसका value आता है तो CR और ये directly temperature के भी proportional रहेगा πाई तो ये जो है वो πाई is equal to CRT मन जाएगा क्या आपको बात समझ में आ रही है के नहीं आ रही बोलोगा तो अब ना इसको एक मिनट जो है वो note मत करो मैं आपको पहले definition लिखवा देता हूँ फिर आप ये setup बना लेना और फिर आप यहां से ये कहान ही note कर लेना ठीक है तो एक बार लिखो the amount of external pressure definition osmotic pressure का भी एक number में पूछ लेते हैं the amount of external pressure which must be applied which must be applied to a solution which must be applied to a solution to prevent to prevent any net flow of solvent particles to prevent any net flow of solvent particles into the solution into the solution from a pure solvent from a pure solvent through semi permeable membrane through semi permeable membrane is known as osmotic pressure या is called osmotic pressure ये फंडा क्लियर हो गया बेटा भी है ना, next point बना लो its units are same as that of pressure that is atm bar pascal etc क्या आपको फंडा समझ में आ गया बेटा जी yes or no या थीक है अब आप क्या note करेंगे pi is directly proportional to concentration then फिर आप लिखेंगे pi is directly proportional to T और osmotic pressure is also denoted by pi उपर लिख लेना therefore pi is equal to C or T beta जी R आपका gas constant हो जाएगा value gas constant जैसी है इसकी यह फंडा समझ में आ गया चलिए आप से मेरा सवाल है आप से मेरा सवाल है अगर for suppose यहाँ पर मेरा osmotic pressure pi 2 है आप यहाँ पर मेरा pressure जो है वो कितना है pi 2 और इस side पर जो मेरा pressure है वो मेरा pi 1 है बताओ कितना external pressure require रहेगा flow of solvent molecules को इधर किसकाने से रोकने के लिए question समझ गया हो इधर pressure pi 2 है इधर pi 1 है बही कुछ तो इधर भी होगा इधर भी होगा external pressure कितना हो जाएगा आप लोग का pi 2 minus pi 1 पंड़ा clear हो गया net pressure हमे pi 2 minus pi 1 लगाना पड़ेगा ताकि वो ये रोक दे ये भी एक pointer one pointer ठीक है ये भी बात right समझ में आ गई है आप लोगों को बाट ठीक है इसके बाद heading बनाएंगे आप लोग heading बनाईए note कर रहे हो अभी रूख जाते हैं चलो कोई बात नहीं है इस पर numerical बनेगा बरबर के और phone क्यों नहीं का लावे तुने बेटा भरी class में भरी online पिटाई खाना चाहते हो तो बताओ बाद में camera off करके अब अगर आपने phone निकॉला तो phone मैं रख लूँगा 2-3 दिन के लिए वो भी password पूछके फिर मैं निकालूँगा तेरी history उसका लूँगा screenshot अफिर तुमारे पिता जी को send देखो फिर ये 2-3 दिन बाद tuition आएगा क्योंकि 2-3 दिन इसको ठीक होने में लग जाएंगे नोट हो गया चलो अगली हेडिंग दा लेगी reverse osmosis की आरो देखो वही पुराना setup जो तुमने draw किया था ना अगर उसमें मैं external pressure for suppose जादा लगा दूं तो semi permeable membrane से अब solution की side से solvent की side पे solvent के particles का movement हो जाएगा क्योंकि semi permeable membrane solute को तो अलाओ करती नहीं है तो ऐसा करके आप लोग क्या कर सकते हो अपने water को purify करते हो गरों पे या desalination of water करते हो नमक जो है वह आपका solute है और water जो है वह आपका solvent है जब आप एक side से pressure जादा लगा जेते हो तब आप लोगों का क्या हो जाता है solvent का flow उल्टा हो जाता है high concentration से low concentration की और अब जाएगा जब आप external pressure osmotic pressure से जादा लगा दोगे क्या आपको बात समझ में आ रही है आरो का process समझ में आ गया दुबारा समझा दूँ क्या पहले लिख लो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा if the pressure applied on the solution side is more than osmotic pressure is more than osmotic pressure of the solution of the solution then the solvent particles then the solvent particles move from then the solvent particles move from solution to solvent side solution to solvent side full stop if the pressure applied on the solution side is more than osmotic pressure of the solution then the solvent particles move from solution to solvent side full stop जब ये चीज़ होगी कि solvent particle, solute particle solution से solvent कर जाएगा solute particle तो जाई इनक पाएगा na solvent particle solution से solvent की और जाएगा जब external pressure ज्यादा और ज्यादा कर दोगे ठीक है अगला मतलब इसी में लिखो the process is known as reverse osmosis तो तीन definition आपसे पूछी जा सकती है osmosis क्या होता है लिखवा दिये osmotic pressure क्या होता है लिखवा दिये और reverse osmosis क्या होता है लिखवा दिये as it is लिख दीजिए का पिलकुल पूरे एक में से एक number आप लोग को मिल जाएंगे समझ में आ रही है के नहीं आ रही है बोलो आग आ रही है आपको बात समझ है ना चलो इसके अंदर अब क्या कहानी है example लिख लो example में आप लिख सकते हो this method is used in arrow water purification point बना के लिख लेना next point बना के लिख लेना this method is used in arrow water purification at home and also for desalination of sea water and also for desalination of sea water got it funda clear है जी ठीक है जी अगर for suppose solute में है तीन तरह का item present है बना solute में भी दो तीन तरह के solute present है एक solute नहीं है दो solute डाल दे तो एक का concentration plus दूसरे का concentration मिला करके एक final concentration बनाना आप उसको फिर pi is equal to CRT में put करना यह मैं क्या बोल रहा हूँ एक question लिखो आपको illustration में दिया हूँ अपने पास question लिखिए if V1 ML of मैं लिखी देताऊं कोशन if V1 ML of C1 solution if V1 ML of C1 solution and V2 ML of C2 solution are mixed are mixed together then calculate the then calculate the final concentration of solution then calculate the final concentration of solution and final osmotic pressure and final and final osmotic pressure full stop if the initial if the initial osmotic pressure of the two solutions are pi 1 and pi 2 respectively चलो जी क्या निकालने आप बताओ question पढ़ लो एक बार light चलीगी वावी देखें कितना अंदेर हो रहा है इतना ज्यादा नहीं होगा ठीक है बताओ भाई क्या निकालोगे final concentration of solution v1 ml of c1 solution मतलब एक solution का concentration c1 दिया दूसरे का concentration c2 दिया है और उसका v2 ml दिया है और दोनों को क्या कर दिया mix कर दिया then calculate the final concentration of solution ये एक चीज निकालने है and final osmotic pressure and final osmotic pressure तो सबसे पहले काम करते हैं मैं ही करवा रहा हूँ आप सिरफ board पे देखिए m1 v1 plus m2 v2 नहीं करेंगे क्योंकि वो formula for dilution होता है ये आपने mixing करे हुए है right तो इसमें कुछ नहीं है concentration term कौन सी लिए आपने बताईए molarity molarity का क्या formula रहता है moles upon volume of solution in liter तो अगर पहले मेरे को moles निकालने हैं तो moles निकालने के लिए molarity into volume करूंगा तो अगर मैं आपको बोलूं के c1 जो था वो n1 by v1 था therefore n1 कितना हो जाएगा c1 v1 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा और c2 जो है वो n2 upon v2 है therefore n2 कितना हो जाएगा c2 into v2 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा तो अब जो हम concentration नहीं निकालेंगे new concentration उसमें n1 plus n2 moles को add कर देते हैं divide by volume को भी add कर देते हैं volume कितना है v1 plus v2 बोलो या ml में है ना तो यहाँ पे ml to ml ही चल रही है सारी कहानी कोई दिक्कत में है तो उससे क्या करूं तुझे लगा तो अब नहीं हो आप कर दे अब कर दे तो करने दे ना मुझे लगा मुझे अबे तुझे लग गया तो आगे बता दे क्या भी चारा है बे अरे देख लो ना उसके बाद डिसकस करना क्या पता कोई नहीं बाद पता लग जाए तो में नहीं बता या पता लग गी है तो पहले बता दो मुझे फिर मैं उसको analyze कर लूँ कि क्या मुझे आपको बताना है नी तो पहले मुझे बताने दो मजे लेते रहेंगे बीच में अब इधर देखो कभी दो चीजों को mix करते हैं ने जब हम और यहां पे N1 और V1 की टर्म में ही चल ला है अभी ML तो कोई scene shot हमने बिठाया ही नहीं है ठीक है वो कोई बात नहीं है वो कोई दिक्कत नहीं है आप इसको भी ML में मालो इसको भी ML में मालो कोई दिक्कत नहीं है मोल्स की जगह है, अगर हम वोल्यूम में लेते हैं, तो मोल्स को मिली मोल्स प्रनाउंस करने लगते हैं ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी तुम्हें ये समझ में आरी है कि हमने खाली मोल्स निका लेहें, बताओ पैले यह आ रही है बाद समय में और नई concentration निकालने के लिए हमने N1 प्लस N2 को क्या कर दिया अब आड कर दिया टोटल मोल्स अपॉन टोटल वोल्यूम तो यह नई आपकी कहाँ नहीं बन गई अब आपने N1 की जगह है अब पहले इदर तो देख ले N1 की जगह क्या रखा है C1 V1 N2 की जगह क्या रखा है C2 V2 अपॉन V1 प्लस V2 तो यह बन गई आपकी क्या नई concentration यह बात समझ में आगई अब इदर देखो ओस्मॉटिक प्रेशर के लिए ओस्मॉटिक प्रेशर पाई 1 क्या होता है देखो सुनो if the initial ओस्मॉटिक प्रेशर of the two solutions are पाई 1 और पाई 2 respectively मतलब इनका ओस्मॉटिक प्रेशर पाई 1 था और इनका ओस्मॉटिक प्रेशर पाई 2 था तो पाई 1 क्या हो देगा C1 RT at same temperature अगर है तो T ले लिया मैंने और R तो constant होता है ठीक है बताओ C2, πाई 2 क्या हो देगा C2 RT हो जाएगा के नहीं हो जाएगा बोलो यार हो जाएगा यह अब बताओ πाई total कैसे निकालोगे दोनों के दोनों ओस्मॉटिक प्रेशर को क्या कर दोगे add कर दोगे क्या कर दोगे add मतलब पाई final निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा पाई 1 प्लस पाई 2 तो C1 RT प्लस C2 RT और C1 प्लस C2 RT आगया अब आप C1 प्लस C2 की जगे क्या करोगे बताओ पाई final में न new C1 करना था आपको एक सेकेंड रुख जाओ ना इधर देखो इसको ऐसे क्यों कर दें हम इसको ऐसे करते ही नहीं है पाई final आप इन दोनों solution को मिला चुके हो और solution को मिला के यह बना चुके हो नहीं concentration अरे बोलो यार तो आप पाई final में C new वालना लेलो ना into RT वैसे भी कर सकते थे और यह थोड़ा सा simple बता दिया मैंने आपको है न अब आप क्या करो के C new जो है वो इसको यह डाल लो C1 V1 प्लस C2 V2 अपॉन V1 प्लस V2 RT वही कार नहीं बन जाती लगबग वैसे चलो C1 की जगे आप C1 की जगे क्या डाल सकते हो आप लो और C2 की जगे क्या डाल सकते हो और RT common ले लोगे तो 1 by RT common हो जाएगा RT से RT क्या हो जाएगा तो पाई 1 V1 प्लस Y2 V2 अपॉन अजे बोलो यार ये ठीक है अभी हम कुछ नहीं कर रहे हम final osmotic pressure को इनकी terms में बना रहे थे इस तरीके का option आपको कुछ दिखेगा तो आपको वो टिक करना पड़ेगा बात ही है और कोई बात ही है और कुछ logic नहीं है इसके अंदर मतलब pull मिला के कुछ नहीं है आपने अगर नया osmotic pressure निकालना भी है तो आपको जो दो concentration पहले दी हुई है उसको C1 प्लस C2 कर देना और एक नई concentration बना लेना वो नई concentration into RT आपका final pi हो दाएगा मतलब अगर तीन solution दी होते तो तीनों की individual concentration का sum कर लेना वो हमने sum करके ये बना लिया समझ में आगई आप लोगों को volume जिसमें भी है उसमें आप लोग ले लेना उसकी according ले लेना समझ में आगई और इसको यहाँ पर put कर देना खत्रब का got it ठीक है तो मुद्दा यही था आपको बताने का note point यहाँ से यही निकलता है कि अगर तीन टाइप के solute है तो तीनों की individual concentration को sum करोगे पहले उसके बाद उसको rt से multiply करके final pi निकालोगे ये मतलब conclusion है मेरे point का ठीक है समझ में आगई बात कोई दिक्कत कोई परिशानी नहीं है ठीक है अब वैसे तो यह कहानी तो है वो थोड़ी सी और है इसको खत्म ही करने क्या topic को कितनी देर की होगी हमारी class एक बाद देखो 47 minutes की हुई है अभी एक काम करते हैं topic को खत्म कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं चलो थोड़ा सही रह गया जादा नहीं रह गया यह note हो गया आप लोगों का बस छोटे छोटे से 3-4-5 point है 3-4 और 5 ही है 3-4 और 5 ही है बस 5 ही होंगे फिर पहुत छोटे है चलो देखो सबसे पहले आएगा आप लोगों को एक वरड आइसोटोनिक सोलूशन्स नाम का किसका है नहीं का वीटा थी आइसोटोनिक सोलूशन होगा जब आपके दो different containers में दो सोलूशन होंगे और दोनों का osmotic pressure same होगा at same temperature बात होती है यह 5000 पाई 1 इक्वल टू क्या हो जाता है पाई 2 C1 RT is equal to C2 RT हो जाता है RT से RT cancel हो जाता है C1 equal to C2 रह जाता है कुछ दिया होता है और कुछ कमास पूछा होता है खतम का C stands for Molarity है यह कब होगा जब आपको term क्या दिया होगा इस टू solutions are मतलब इन दोनों का cosmotic pressure same है एक point खतम हो गया ठीक है खुश है second point हाँ पांचों ही ऐसे ठीक है अब heading बनेगी आपकी इसी point की तरह है hypertonic and hypotonic solutions hypertonic and hypotonic solutions इसमें देखो इधर देखो यह container है यह solution 1 और यह solution 2 है यह pi 1 और यह क्या इधर osmotic pressure pi 2 अगर मैं कह दूँ pi 1 is greater than pi 2 है तो यहाँ पे osmotic pressure ज़्यादा है तो यह solution आप लोगों का hypertonic वाला हो जाएगा और यह वाला solution कैसा हो जाएगा आपका hypertonic solution जहाँ osmotic pressure ज़्यादा हो जाएगा वो hypertonic हो जाएगा और जहाँ कम हो जाएगा वो hypertonic हो जाएगा very simple it is got it तीन हो गई ना अब कुछ नव ऐसे theoretical points है इसमें applications में आ जाएंगे वो काफी सारी applications हैं दो तीन बता देता हूँ जो school के paper में आती है ठीक है और ली बता देता हूँ आपको photo कीचके बेज़ दूँगा नी तो module में points बने हुए वहाँ से देख लीजेगा ठीक है अटा दूँ इसको अटा दूँ और यह पक्का आएंगे school के paper में confirm बता रहा हूँ आपको जो हमारे red blood cells होते न वो isotonic होते हैं क्या होते हैं with 0.9% NACL solution के 0.9% NACL का जो solution है उसमें अगर मैं red blood cell डालूँगा तो isotonic है cell के अंदर भी fluid होता है वो fluid का osmotic pressure और बाहर का osmotic pressure बाहर कोन है NACL यह बराबर है isotonic है अब अगर solution NACL का 1.2% NACL कर दिया आप लोगोंने तो बाहर concentration बढ़ चुकी है अंदर कम हो चुकी है flow of solvent molecules from low concentration to high concentration osmosis हो जाएगी और cell आपका श्रिंक हो जाएगा तो cell आपका श्रिंक हो जाएगा क्या आपको बात समझ में आ रही है अगर यही मेरा solution 0.2% NACL solution के अंदर डाला तो cell का अंदर का fluid का concentration जादा हो गया भार का कम हो गया भार से अंदर मामला चला जाएगा और cell आपका swell हो जाएगा हाँ biology है समझ में आ गई के नहीं आ गई बोलो पक्का funda clear हो गया easy था नहीं है बिल्कुल easy था यह तो इसको एक बार note करी लो छोटा सा point बनाया न आपके लिए बहुत एक यह आता है ठीक है एक point इसके बाद और लिखवा रहों बस last last है वो गिनके 5 बाते भी नहीं हुई देख लो तुम कितनी बात चल ली है तीसरी थी यह सुरी चौती थी चौती थी यह जिनके 5 ही होंगी जुबान का पक्का हूं बीच में तुम्हें टेस्ट कर रहा था कितनी बताई थी 5 बोली थी के नहीं बोली थी बता डिम्पल पहले 5 में चलो एक बार लिख लो पहले इसको बनाना बनाना मत रेड ब्लड सेल्स आर आइसो टोनिक विद 0.9% NACL solution यह लिख सकते उपर र लगा देना बीच में रेड ब्लड सेल्स आर आइसो टोनिक विद लास्ट पॉइंट लिख लो आप फस्म प्रॉशर ब्लड सेल्स टॉश्ट विद लीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटा आइसो टाइसों what we will see here is, its measurement in the lab is very easy. So, its measurement in the lab is very easy and thus this method is and thus this method is frequently used in the measurement of molecular weight of solute. आपको molecular weight of solute, आपको एक कोशन आएगा कि why osmotic pressure is preferred over other concentration terms, कोशन सुन रहे हो बेटाजी? कॉलिगेटिव प्रॉपरटीज चार पड़ाई है, क्यों इन चारो कॉलिगेटिव प्रॉपरटीज में measurement of molecular mass of solute के लिए मैं osmotic pressure का इस्तिमाल करता हूँ, बाकि क्योंकि इसकी कोई significant proper value आती है, और दूसरा room temperature पे, lab के अंदर इसको measure करना असान देता है, जबकि आप देखलो freezing point को कितना छोटा छोटा value आया था, और freezing point इतना कम temperature करना पड़ेगा, boiling point इतना ज़्यादा temperature करना पड़ेगा, बोले राइट, तो सबसे ज़्यादा calculation is the osmotic pressure का इसी के साथ, आज की class होती है, समाक्त, qualitative properties सारी होगी, एक ही topic बचा है, went off, factor, वो हो जाएगा हमारा, Sunday को, फिर करेंगे हम कुछ competitive exam के question और theory theory के question on Monday, बस फिल, chapter close है on Monday, ठीक है, Monday के बाद एक धमाकेदा test, okay